नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है OnePlus Nord 4 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके फौरन बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप भी अपने फोन में इस फीचर को इनेबल करना चाहते हो तो आपको जाना है होम पेज पे, लॉन्ग टैप कीजिए, नीचे यहाँ पे होगा मोर का ऑप्शन, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको ऑन करने हैं दो ऑप्शंस। तो ये है डबल टैप टू लॉक, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद नीचे है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, आपको इसे भी ऑन करना है। मान लो आपने अपने फोन को लॉक किया है, लेकिन फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना ही नहीं, किसी भी टॉगल को ऑन ऑफ कर सकता है, आप देख सकते हो इस तरीके से। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी इसे एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे ब्लॉक कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे है स्वाइप डाउन ऑन लॉक स्क्रीन, आपको इस टॉगल को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे और कोई भी आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तभी आप उसे एक्सेस कर पाओगे। इस तरीके से आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेम सेटिंग्स में, फिर यहाँ पे होगा नीचे नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद मान लीजिए व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आप भी ऐसे डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना चाहते हो तो आपको जाना है सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा नीचे लास्ट 24 our का ऑप्शन, इसमें होगा व्हाट्सएप, इसके सामने होगा एरो का आइकन, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे शो होंगे वो सभी मैसेज जो डिलीट किए गए थे, आप अपने टाइम के साथ यहाँ पे रीड कर पाओगे। इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाएगा, लॉक भी खुल जाएगा, लेकिन आपको एंड में करना होगा स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर पाओगे। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में डायरेक्ट फेस अनलॉक को इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना होगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, डिवाइस अनलॉक में, फेस एंड फिंगरप्रिंट अनलॉक में, फेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे है enter home screen after unlocking, आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट फेस अनलॉक। अब आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आप देख सकते हो इस तरीके से।
आप जब भी किसी भी वेबसाइट या ऐप में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को टाइप करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के कैरेक्टर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो अगर बगल में कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से पासवर्ड के लेटर शो ना करे तो आप इन्हें हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको ओपन करना है सेम सेटिंग्स को, दो बार बैक जाइए और यहाँ पे होगा नीचे प्राइवेसी, इसे ओपन कीजिए और इसमें है शो पासवर्ड का टॉगल, इसे ऑफ कीजिए। इसके बाद अगर आप अपने फोन में पासवर्ड को टाइप करोगे तो आपको पासवर्ड के कैरेक्टर शो नहीं करेंगे। अब आपको यहाँ पे शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स, इस तरीके से आप देख सकते हो। क्या आपको पता है अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे लेकिन फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन को काफी आसानी से पावर ऑफ कर सकता है और वो भी बिना पासवर्ड के। तो मेरे फोन को कर दिया गया है पावर ऑफ और वो भी बिना पासवर्ड के, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी बिना पासवर्ड के आपके फोन को स्विच ऑफ ना कर सके तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको ओपन करना है सेम सेटिंग्स को, बैक जाइए और यहाँ पे है मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, इसे ओपन कीजिए और ये है require password to power off, आपको इसे ओपन करना है और इस टॉगल को ऑन कीजिए, अपने पिन को वेरीफाई कीजिए। इसके बाद मान लीजिए आपने अपने फोन को लॉक किया है और कोई भी आकर आपके फोन को अगर पावर ऑफ करना चाहेगा तो पावर ऑफ नहीं कर पाएगा। उसे एंटर करना होगा आपके पासवर्ड को या फिर स्कैन करना होगा आपके बायोमेट्रिक्स को, तभी आपके फोन को पावर ऑफ कर पाएगा। आप इस डिवाइस में यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आप अपने फोन में यूट्यूब को क्लोज करोगे, अपने फोन को लॉक करोगे, डिस्प्ले को ऑफ करोगे, लेकिन फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। तो इसके लिए आपको ओपन करना है इस ऐप को जिसका नाम है इंटरनेट। ये ऐप आपके फोन में पहले से होगा, आपको इसे ओपन करना है। मेनू पे टैप कीजिए, सेटिंग्स को ओपन कीजिए और यहाँ पे है फ्लोटिंग टूलबार, आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद बैक जाइए और यहाँ पे है ऊपर में डॉट्स का आइकन, उस पर टैप कीजिए और यहाँ पे होगा यूट्यूब, इस पे टैप कीजिए। फिर आपको किसी भी वीडियो को प्ले करना है और यहाँ पे आपको शो होगा हेडफोन का आइकन, आपको इस पे टैप करना है। इसे क्लोज कीजिए। तो मैंने इसे क्लोज कर दिया, लेकिन फिर भी मेरे फोन में यूट्यूब प्ले हो रहा है बैकग्राउंड में, आप देख सकते हो। अगर मैं अपने फोन को लॉक करूंगा, डिस्प्ले को ऑफ करूंगा, लेकिन फिर भी मेरे फोन में ये प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में इस तरीके से। और इसे स्टॉप करने के लिए आपको उसी ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे हेडफोन के आइकन पे टैप कीजिए। अब आप इसे क्लोज करोगे तो ये बैकग्राउंड में प्ले नहीं होगा। आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी रैम यूज हो रही है अगर आपको चेक करना हुआ तो आपको इनेबल करना है एक शॉर्टकट। तो आपको ओपन करना है रिसेंट ऐप्स को और यहाँ पे होगा नीचे क्लोज ऑल का बटन, आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है और ऊपर में यहाँ पे है Display RAM Info, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद जब भी आप अपने फोन में रिसेंट ऐप्स को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको क्लोज ऑल के नीचे मिलेगी रैम इन्फो, आप देख सकते हो। तो आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी टोटल रैम है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे इस तरीके से।
इस फोन में आपको मिलता है AI इरेजर का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने फोटो में जो अनवांटेड ऑब्जेक्ट है उन्हें काफी आसानी से इरेज कर पाओगे। तो आपको ओपन करना है किसी भी फोटो को। तो मान लीजिए आपको इस फोटो में से जो ऑब्जेक्ट है उन्हें करना है रिमूव, तो आपको एडिट पे टैप करना है। तो यहाँ पे है AI इरेजर, इस पे टैप कीजिए। अब यहाँ पे आपको शो करेंगे तीन अलग अलग ऑप्शंस। तो पहला है स्मार्ट लैसो। स्मार्ट लैसो का मतलब होता है कि अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्ट को रिमूव करना हुआ तो आपको उसके अराउंड में सर्कल ड्रॉ करना होता है। इस तरीके से वो जो ऑब्जेक्ट होगा ऑटोमेटिकली हो जाएगा सिलेक्ट और यहाँ से रिमूव किया जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो काफी अच्छे से यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है उसे रिमूव किया गया है। इसके बाद यहाँ पे है पेंट ओवर, और आप यहाँ से पेन की थिकनेस को कर पाओगे एडजस्ट, थिनर या फिर थिकर। तो मान लीजिए आपको इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से रिमूव करना है तो आपको इसके अराउंड में करना है उसके ऊपर पेंट इस तरीके से। तो जो ऑब्जेक्ट है उसे किया जाएगा सिलेक्ट और इसे किया जाएगा ऑटोमेटिकली इरेज। तो ऑब्जेक्ट यहाँ से रिमूव किया गया है, आप देख सकते हो। और इसके बाद है रिमूव पीपल, मतलब कि आपके फोटो में जितने भी अनवांटेड पीपल होंगे वो सभी को किया जाएगा सिलेक्ट और किया जाएगा ऑटोमेटिकली इरेज। तो आपको इस पर टैप करना है। आपके फोटो में जो भी अनवांटेड पीपल है उन्हें किया जाएगा सिलेक्ट और फिर आप रिमूव ऑल करके सभी को एक साथ इरेज कर सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो सभी अनवांटेड पीपल को यहाँ से किया गया है एक साथ रिमूव, आप देख सकते हो। तो पहले फोटो ऐसी थी, अब फोटो ऐसी है। फोटोज ऐप में ही आपको मिलता है लिफ्ट एंड शिफ्ट का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने किसी भी फोटो में जो ऑब्जेक्ट है उनके स्मार्ट कटआउट को क्रिएट कर पाओगे। तो आपको किसी भी फोटो को ओपन करना है और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है उस पर लॉन्ग टैप कीजिए। यहाँ पे होगा शानदार सा एनिमेशन और ऊपर में आपको शो होंगे चार options, save, add sticker, copy और शेयर। अगर आपने इसे कर दिया सेव तो ऐसे होगा फोटोज ऐप में ही। तो अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे आपको शो होगा ये स्मार्ट कटआउट, जिसमें बैकग्राउंड को काफी अच्छे से रिमूव किया गया है। तो आप इसे एज अ स्टिकर यूज कर पाओगे और ये से होता है पीएनजी फॉर्मेट में, हाई क्वालिटी में। अगर फोटो में मान लीजिए कई सारे ऑब्जेक्ट है तो आप उन्हें एक साथ कर पाओगे सिलेक्ट। तो मान लीजिए यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट है तो मैं इस पे लॉन्ग टैप करूंगा तो यहाँ पे आपको ऑप्शन शो करेगा सिलेक्ट ऑल का, मतलब कि दोनों को आप कर पाओगे सिलेक्ट। फिर आपको करना है सेव। तो अगर आप जाओगे तो आपको दोनों के मिलेंगे स्मार्ट कटआउट। इस तरीके से आप देख सकते हो। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि आप उन्हें स्प्लिट विंडो में ओपन नहीं कर सकते। अगर बात करेंगे इंस्टाग्राम, सेटिंग्स या क्लॉक ऐप की, तो आप देखोगे अगर मैं यहाँ पे टैप करूंगा तो मुझे यहाँ पे कोई भी मल्टी विंडो का ऑप्शन शो नहीं करेगा, मतलब कि आप इन ऐप्स को मल्टी विंडो में यूज नहीं कर पाओगे। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप आपके फोन में मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप आपके फोन में मल्टी विंडो सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट डिवाइस में, वर्जन में, वर्जन नंबर पे आपको लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है। One two three four five six seven. अपने पिन को कंफर्म कीजिए, बैक जाइए और आपको ओपन करना है सिस्टम एंड अपडेट्स, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा नया ऑप्शन डेवलपर ऑप्शंस, इसे ओपन कीजिए। फिर नीचे आइए और नीचे आपको ऑन करने हैं तीन अलग अलग ऑप्शंस। तो सबसे पहले ऑन कीजिए force activities to be resizable, enable non resizable in multi window और एंड में है इनेबल फ्रीफॉर्म विंडोज, इसे ऑन कीजिए। रिबूट नाउ कीजिए, आपका फोन होगा रिस्टार्ट।
तो फोन रिस्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप ओपन करोगे रिसेंट ऐप्स को तो यहाँ पे है सेटिंग्स, इंस्टाग्राम, क्लॉक। अब आप यहाँ पे टैप करोगे डॉट्स पे तो आपको यहाँ पे मिलेगा एक नया ऑप्शन जो है स्प्लिट विंडो का, जो पहले यहाँ पे अवेलेबल नहीं था लेकिन अब आपको यहाँ पे शो करेगा। तो मान लीजिए मुझे यूज करना है इंस्टाग्राम और सेटिंग्स को एक साथ, तो मैं ऐसा कर पाऊंगा। पहले ऐसा पॉसिबल नहीं था लेकिन अब आप ऐसा कर पाओगे। इस तरीके से आप देख सकते हो। इस फोन में आपको मिलता है Smart Sidebar का शानदार फीचर। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वीनियंस में, Smart Sidebar में आपको इस टॉगल को ऑन करना है और यहाँ पे है नीचे फाइल डॉक, आपको इसे ओपन करके इसे भी ऑन करना है। जैसे आप साइड बार के टॉगल को ऑन करोगे तो यहाँ पे आपको शो होगी एक लाइन, और जैसे आप इस पे स्वाइप करोगे तो यहाँ पे आपको शो होगा Smart Sidebar. तो यहाँ पे आपको शो होंगे अलग अलग ऐप्स और शॉर्टकट्स। हालांकि आप इन्हें अपने हिसाब से कर पाओगे एडिट, तो आपको एडिट पे टैप करना है। अगर आपको इनमें से किसी भी कंटेंट को रिमूव करना है तो माइनस के साइन पे टैप कीजिए रिमूव करने के लिए। ऐड करने के लिए यहाँ से प्लस के साइन पे टैप कीजिए। सेव करने के लिए डन कीजिए। तो जो ऐप्स आपने ऐड किए अब आपको यहाँ पे शो करेंगे इस तरीके से। अब इनमें से अगर आप किसी भी ऐप पे टैप करोगे तो ओपन होगा फ्लोटिंग विंडो में इस तरीके से। कॉर्नर से ड्रैग करके आप इसके साइज को भी चेंज कर पाओगे। ऊपर वाले लाइन पे लॉन्ग टैप करके आप इसे ड्रैग कर पाओगे अलग अलग प्लेस पे। और ये है क्लोज करने का बटन। और इनमें से अगर आप किसी भी ऐप पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करोगे बाहर में इस तरीके से तो ये ओपन होगा इस तरीके से स्प्लिट विंडो में। फिर आप नीचे किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हो। और साइड बार के जरिए आप एक साथ तीन ऐप्स को मल्टी विंडो में यूज कर पाओगे। तो ये हो चुके हैं दो ऐप्स। अब आपको ओपन करना है साइड बार को और किसी भी ऐप पे टैप कीजिए। अभी इस तरीके से तीन ऐप्स ओपन हो चुके हैं मल्टी विंडो में। साइड बार में सबसे ऊपर में शो होता है फाइल डॉक का शानदार फीचर, तो आपको इस पे टैप करना है। इसे अनटिक कीजिए और कीजिए गेट स्टार्टेड। तो हमने फाइल डॉक को इनेबल कर दिया है। अब इसे इनेबल करने का एडवांटेज क्या है, तो आप अपने किसी भी फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट या टेक्स्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे सेव कर पाओगे और फिर आप जब चाहे तब उन कंटेंट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके अलग अलग ऐप में काफी इजीली शेयर कर पाओगे। मान लो आपको किसी एक या मल्टीपल फोटो को प्लेस करना है फाइल डॉक में, तो आपको उन्हें करना है सिलेक्ट, लॉन्ग टैप करके कीजिए सिलेक्शन। फिर आपको किसी भी एक फोटो पे लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है ऊपर में और यहाँ पे आपको शो होगा सेव टू फाइल डॉक का ये ऑप्शन, आपको इसमें करना है इसे रिलीज। इसके अलावा फोटो में जो ऑब्जेक्ट है उस पर अगर आप लॉन्ग टैप करोगे तो आप इसके कटआउट को डायरेक्टली सेव कर पाओगे फाइल डॉक में। और मान लीजिए आपको किसी टेक्स्ट कंटेंट को सेव करना है फाइल डॉक में, तो आपको उसे करना है सिलेक्ट, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए फाइल डॉक में और इसे यहाँ पे कीजिए रिलीज। तो आपने जो भी कंटेंट सेव की है फाइल डॉक में आपको शो करेंगे इस तरीके से। आपको फाइल डॉक को ओपन करना है और ये है फोटो कटआउट और ये है टेक्स्ट, आप देख सकते हो। अब मान लो आपको इनमें से दो फोटो को करना है जीमेल में शेयर, तो आपको उन्हें करना है सिलेक्ट, लॉन्ग टैप करके सिलेक्ट कीजिए, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए, जीमेल को ओपन कीजिए, कंपोज कीजिए और इसे यहाँ पे कीजिए अटैच। तो मैंने दो फोटो को अटैच कर दिया है ड्रैग एंड ड्रॉप करके। इसके अलावा जो टेक्स्ट मैंने सेव किया है उसे शेयर करना है व्हाट्सएप में, तो आपको व्हाट्सएप को ओपन करना है, कॉन्टैक्ट ओपन कीजिए और आपको इस पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है यहाँ पे। तो जो टेक्स्ट है यहाँ पे पेस्ट हो चुका है, आपको फिर सेंड करना है।
इस फोन में आपको मिलता है Screen Recognition का शानदार फीचर। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेम सेटिंग्स में, फिर आपको बैक करना है और यहाँ पे है Screen Recognition, इसे ओपन कीजिए और आपको इस टॉगल को ऑन करना है। अब आपको इसे यूज कैसे करना है, तो जब भी आप किसी भी ऐप को ओपन करके स्क्रीनशॉट क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको शो होगा एक नया ऑप्शन जो है एक्सट्रैक्ट कंटेंट का, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे होगी स्कैनिंग और जो भी टेक्स्ट होंगे, फोटो होंगे, लिंक होंगे, उन्हें किया जाएगा इस तरीके से हाईलाइट। अगर आप फोटो पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको शो होंगे चार अलग अलग ऑप्शन, जो टेक्स्ट है आप उन्हें कर पाओगे एक्सट्रैक्ट, मतलब कि कॉपी कर पाओगे। इस पे टैप करके लॉन्ग टैप कीजिए, फिर कीजिए ड्रैग, कॉपी कर पाओगे। फोटो और फाइल डॉक में सेव करने के लिए और ये है शेयर करने के लिए। सेम ऑप्शन आपको मिलेंगे लॉन्ग टैप करने पे भी इस तरीके से, या फिर आप इस पे लॉन्ग टैप करके डायरेक्टली सेव कर पाओगे फाइल डॉक में। लॉन्ग टैप कीजिए, ड्रैग कीजिए फाइल डॉक में, तो ये जो क्लिप है आपको शो होगी फाइल डॉक में, इस तरीके से आप देख सकते हो। इसके अलावा किसी भी टेक्स्ट को आप लॉन्ग टैप करके इस तरीके से कॉपी कर पाओगे। और अगर आप किसी भी टेक्स्ट पे लॉन्ग टैप करोगे तो यहाँ पे आपको शो होंगे चार options, save to file doc, copy, share और सिलेक्ट ऑल। ब्राउजर में होते हुए अगर आप इस फीचर को यूज करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेंगे लिंक्स के ऑप्शन भी, मतलब कि जहाँ पे भी लिंक्स आपको शो करेंगे उसके नीचे होगी अंडरलाइन। अगर आप इस पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे ये ऑप्शन। तो यहाँ पे है ओपन लिंक, तो आप इस लिंक को यहीं से ओपन कर पाओगे। अगर उस पेज में ईमेल एड्रेस आपको शो कर रहा है, अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपको यहाँ पे शो होगा सेंड मैसेज का ऑप्शन, मतलब कि आप डायरेक्टली यहीं से सेंड कर पाओगे ईमेल इस कॉन्टैक्ट को। मान लो आपने अपने फोन को लॉक किया है, डिस्प्ले को ऑफ किया है और ऐसे में अगर आपको अपने फोन में जल्दी से कैमरा या टॉर्च को लॉन्च करना हुआ तो आपको इनेबल करना है दो जेस्चर। तो आपको ओपन करना है सेम सेटिंग्स को, बैक जाइए और यहाँ पे है जेस्चर इन मोशन, इसे ओपन कीजिए। स्क्रीन ऑफ जेस्चर को ओपन कीजिए और यहाँ पे है draw N O, draw A V, दोनों को ऑन कीजिए और कीजिए गोट it. इसके बाद मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको अपने फोन में कैमरा को लॉन्च करना हो तो आपको ड्रॉ करना होगा ओ, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। टॉर्च को ऑन करने के लिए आपको ड्रॉ करना है वी, आपके फोन में टॉर्च ऑन हो जाएगा। टॉर्च को ऑफ करने के लिए फिर से ड्रॉ कीजिए we, torch off हो जाएगा। अगर आप अपने फोन में हमेशा रैपिड चार्जिंग का यूज करते हो तो आपके बैटरी की हेल्थ पे बुरा असर पड़ सकता है। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में बैटरी हेल्थ लंबे समय तक अच्छी रहे तो आपको अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग चार्जिंग मोड का यूज करना है। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, बैटरी में, और यहाँ पे है बैटरी हेल्थ, आपको इस पे टैप करना है और ये है Smart Charging. अब आपको इसे ऑन कब करना है, तो जब भी आप अपने फोन में ओवरनाइट चार्जिंग करोगे, मतलब कि रात भर अपने फोन को चार्जिंग में प्लग इन करके रखोगे तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद बैक आइए और यहाँ पे है स्मार्ट रैपिड चार्जिंग, इसे ओपन कीजिए और आपको इसे यूज कब करना है, जब आपको कम टाइम में ज्यादा चार्जिंग चाहिए, मतलब कि आपको क्विकली अपने फोन को चार्ज करना हुआ डे टाइम में, तब आपको इसे ऑन करना है। तो अगर आपको रैपिड चार्जिंग चाहिए तो आपको इसे ऑन करना है। अगर आपको अपने फोन को स्लोली चार्ज करना है तो आपको ऑन करना है Smart Charging को।
इस फोन में आपको मिलता है Always On Display और Edge Lighting का शानदार फीचर। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, वॉलपेपर्स एंड स्टाइल में, Always On Display पे टैप कीजिए, इस टॉगल को ऑन कीजिए, मोर पे टैप कीजिए, डिस्प्ले मोड पे टैप करके आपको सेट करना है ऑल डे पे, डन कीजिए, बैक आइए और यहाँ पे है अलग अलग एओडी स्टाइल। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे सेट करना है डिजिटल क्लॉक, तो मैं इस पे टैप करूंगा और यहाँ पे है अलग अलग स्टाइल चूज कीजिए। फिर आपको यहाँ पे करना है कलर को चूज और कीजिए अप्लाई। तो जब भी आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ होगा तब आपको मिलेगा इस तरीके से एओडी क्लॉक स्टाइल और ये आपको शो करेगा हमेशा के लिए। तो यहाँ पे शो होगा टाइम, डेट, बैटरी लेवल और नोटिफिकेशन आइकन। Edge Lighting को इनेबल करने के लिए आपको जाना है बैक और यहाँ पे है Edge Lighting, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे है तीन अलग अलग ऑप्शंस। तो ये है ब्लू, रेड और येलो। आपको जो सेट करना है उस पर सिलेक्शन कीजिए। मतलब कि जब भी आपके फोन में कोई भी आएगी नोटिफिकेशन तो आपको मिलेगा इस तरीके से edge lighting effect. Home page पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा ये शेल्फ का ऑप्शन। हालांकि मैं चाहता हूं जब भी मैं अपने होम पेज पे स्वाइप डाउन करूं तो मुझे Control Center शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, मोर पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा स्वाइप डाउन, इस पे टैप कीजिए और आपको सेट करना है नोटिफिकेशन ड्रॉअर पे। इसके बाद होम पेज पे अगर आप कहीं पे भी करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा ये Control Center, आप देख सकते हो। अब आपको शेल्फ का ऑप्शन शो नहीं करेगा। अगर आप अपने फोन में एनएफसी, डेटा सेविंग या फिर वीपीएन को यूज कर रहे होंगे तो उसका आइकन आपको यहाँ पे ऊपर में शो नहीं करेगा, जो शो होना चाहिए। तो अगर मैंने यहाँ पे एनएफसी को ऑन कर दिया तो आप देखोगे यहाँ पे उसका एनएफसी का आइकन ऊपर में शो नहीं करेगा, तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपके फोन में एनएफसी ऑन है या ऑफ है। तो अगर आप चाहते हो सभी ऑप्शंस के लिए यहाँ पे आइकन शो करे, जैसे कि एनएफसी, डेटा सेविंग और वीपीएन, तो आप ऐसा इनेबल कर पाओगे। और यहाँ पे जो Network Speed है आप उसे भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, स्टेटस बार में और यहाँ पे है रियल टाइम Network Speed, आपको इसे ऑन करना है। तो यहाँ पे आपको शो होगा Network Speed, आप देख सकते हो। इसके अलावा आपको इन तीनों को भी ऑन करना है, एनएफसी, डेटा सेविंग और वीपीएन। तो इनमें से अगर आप किसी भी ऑप्शन को ऑन करोगे तो आपको उसका आइकन ऊपर में शो करेगा इस तरीके से। इस फोन में आपको मिलता है डेली डेटा यूसेज ट्रैकर का शानदार फीचर, मतलब कि आपने आज अपने फोन में कितना डेटा यूज किया है और कितना बाकी है आप चेक कर पाओगे रियल टाइम में। तो आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे सर्च कीजिए डेटा यूसेज। तो ये है डेटा यूसेज, आपको इसे ओपन करना है। डेटा यूसेज लिमिट पे टैप कीजिए, डेली लिमिट पे टैप कीजिए। मान लीजिए आपकी डेली लिमिट है टेन जीबी, तो यहाँ पे आपको इसे ऑन करना है और टाइप करना है टेन और यहाँ पे जीबी, डन कीजिए। तो जब भी मेरे फोन में टेन जीबी खत्म हो जाएगी तब मुझे मिलेगा एक अलर्ट मेरे फोन में, जिसमें बताया जाएगा कि मैंने अपने डेली लिमिट को खत्म कर दिया है और आज आपने कितना डेटा यूज किया है उसे चेक करने के लिए आपको करना है स्वाइप डाउन दो बार और यहाँ पे आपको शो होगा डेटा यूसेज। तो आज आपने कितना डेटा यूज किया है और कितना बाकी है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे इस तरीके से। दोस्तों तो ये थी वो ट्वेंटी सेटिंग जिन्हें आपको चेंज करना था आपके OnePlus Nord 4 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।